दोस्तों, dosa चाहे कोई भी टाइप का हो, बच्चे और बड़े सभी खुश हो जाते हैं। तो अगर बनाना ही है कोई dosa तो क्यों ना बनाएं हेल्दी dosa और स्पेशल कारा चटनी। तो चलिए आज बनाते हैं हेल्दी रवा dosa, जिसमें हम इस्तेमाल करेंगे गेहूं के आटे का और हेल्दी तरीके से बनाएंगे। बहुत ही आसान बनेगा, अगर आप बिगनर हैं तो भी पहली बार में ही बहुत ही क्रिस्पी और अच्छा dosa बनाकर तैयार कर सकेंगे। रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
अस्सलाम वालेकुम, welcome to cooking with Benazir. मैं बेनज़ीर हूँ और अगर आप सिंपल और आसान रेसिपीज़ ढूंढ रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आप हमारी रेसिपीज़ बहुत पसंद करने वाले हैं।
सबसे पहले हम ले लेंगे सूजी। तो ये बारीक वाली सूजी है 1 कप। ये सारे मेजरमेंट्स आप किसी भी बोल से कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल है। साथ में इसमें ले लेंगे चावल का आटा, ये भी 1 कप, सेम बोल से इसे मेजर करें। फिर इसमें डालेंगे हम आधा कप गेहूं का आटा। आप जिस किसी बोल से मेजर कर रहे हैं, आप जो भी बोल से मेजर कर रहे हैं उसका आधा आपको गेहूं का आटा डालना है। इसमें हम डालेंगे पानी। तो जिस बोल से आपने मेजर किया है वो हिसाब से ही पानी डालना है। तो पहले हम डाल रहे हैं यहाँ 1 कप पानी, दूसरा कप, हाफ कप। तो पहले यहाँ हमने 2.5 कप्स पानी डाल दिया। इसमें 1 टीस्पून नमक, एक विस्क की मदद से अच्छी तरह विस्क करेंगे ताकि गुठलियां खत्म हो जाए। सारी गुठलियां खत्म हो गई हैं। कवर करेंगे, 10 मिनट के लिए ऐसे ही रखेंगे। तब तक स्पेशल कारा चटनी तैयार करते हैं। कारा चटनी बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में 2 टेबलस्पून के आसपास ऑयल ले लेंगे। ऑयल गर्म हो गया, चना दाल डालेंगे 1 टेबलस्पून। साथ में इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून भरकर ही उड़द दाल। फ्लेम को हमने लो रखा, बस चलाते हुए आधी से 1 मिनट रोस्ट करेंगे। 2 लाल मिर्चियां, ये तीखी वाली हैं। साथ में हम इसमें 4 कश्मीरी मिर्चियां भी डालेंगे। इन मिर्चियों को हमने भिगाया है पानी में आधे घंटे के लिए, ताकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए और ग्राइंड करना आसान हो। मीडियम साइज के 2 प्याज डालेंगे, इसे हमने मोटा मोटा रफली कट कर लिया। साथ में डालेंगे 6 से 7 लहसुन की कलियां। लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से पकाएंगे, कम से कम 2 मिनट। थोड़ा थोड़ा प्याज को गला लेंगे। थोड़ा थोड़ा यहाँ प्याज को हमने गला लिया। 2 टमाटर डाल देंगे बड़ी साइज के, ऐसे हमने कट कर लिया। टमाटरों को भी 1 टीस्पून नमक भी डालेंगे। फ्लेम लो करके टमाटरों के गलने तक पकाएंगे। तो यहाँ 4 से 5 मिनट हमने पकने दिया। इमली का इतना पीस भी डालेंगे और बस इसे 1 से 2 मिनट और पकाएंगे। फिर इसे ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद इसे ग्राइंड करना है। इसे हमने रेस्ट दे दिया है। कुछ चीज़ें मिलाएंगे। तो यहाँ हमने एक मीडियम साइज का गाजर ले लिया, जिसे ऐसे ग्रेट कर लिया है, ये डाल दिया हमने। एक मीडियम साइज का प्याज भी इसी तरह बारीक बारीक चॉप करें। जीरा 1 टीस्पून, कड़ी पत्ते 20 से 25 ले लिए हमने, ऐसे चॉप कर लिया।
थोड़ा हरा धनिया भी, दो हरी मिर्चें छोटा छोटा चॉप करके, एक टीस्पून अदरक, ये भी हमने फाइनली चॉप कर लिया। हाफ टी स्पून काली मिर्च हमने क्रश किया, आप चिली फ्लेक्स चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ें हमने डाल दी, मिक्स करेंगे, पानी मिलाएंगे। पहले हमने इसमें टू एंड हाफ कप्स पानी डाला, अभी और टू एंड हाफ कप्स यानी टोटल पाँच कप पानी जाएगा इसमें। थोड़ा नमक भी डालेंगे, पहले भी थोड़ा डाला था, अभी भी इसका काफ़ी पतला सा बैटर बनता है, जैसे आप देख सकते हैं, बिल्कुल रनिंग कंसिस्टेंसी वाला ऐसा। हमने इसमें तीन से चार टेबलस्पून पानी डाल दिया है, ज़रूरत के हिसाब से पानी डालें और बिल्कुल फाइन चटनी को ग्राइंड कर लें। चटनी को हमने ग्राइंड कर लिया, इस पर तड़का लगाएंगे। तो एक टेबलस्पून गरम तेल में हम डालेंगे एक टीस्पून राई, आठ से दस कड़ी पत्ते और गरम गरम ही चटनी पर पोर कर देंगे। एक तवे को हमने गरम करने के लिए रखा, थोड़ा इस पर ऑयल स्प्रे करेंगे और फिर ऐसे क्लीन कर लेंगे। सब तरफ इसे स्प्रेड करेंगे। ये वाले डोसे में जो तवा है वो अच्छी तरह से गर्म होना ज़रूरी है। तो हमने अच्छी तरह से तवे को गर्म किया और जब वो पूरी तरह गर्म हो जाए तो फ्लेम को मीडियम करें और तभी इस पर बैटर को पोर करें। तो चलिए फटाफट से dosa बनाकर तैयार करते हैं। बनाने से पहले इसे ऐसे ज़रूर चलाएं क्योंकि नीचे सूजी बैठ जाती है। तो अच्छी तरह से ऐसे मिक्स करेंगे एक बार, फिर किसी भी कप या बोल की मदद से ऐसे भर लेंगे इसमें। तो हमने यहाँ तकरीबन थ्री फोर्थ कप के आसपास बैटर को इस पर डाल दिया है। इस तरह से हमें राउंड राउंड डायरेक्शन में डालना है, थोड़ा थोड़ा बैटर पोर करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। लगभग हमने थ्री फोर्थ कप के आसपास इस पर बैटर डाला है। ये डिपेंड करता है आपके पैन की साइज कितनी बड़ी है, वो हिसाब से डालें, लेकिन पतला सा dosa बनाएं तभी ये क्रिस्पी बनेगा। जब ऐसा लगे कि ये थोड़ा थोड़ा पक गया है दो से तीन मिनट बाद, तब इस पर ऐसे हम ऑयल लगाएंगे, चाहे तो घी भी लगा सकते हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पर कम से कम हमें आठ से दस मिनट लगे हैं। इन्हें रोस्ट करने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन लो टू मीडियम फ्लेम पर पेशेंस के साथ करेंगे तो dosa क्रिस्पी भी बनेगा और ज़्यादा डार्क ब्राउन भी नहीं होगा, अच्छा सा गोल्डन बनेगा। बस इसे ऐसे टर्न करेंगे। आप देख सकते हैं कैसा परफेक्ट गोल्डन कलर आया है और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है हमारा dosa.